दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष हिंदी में एक नए टॉपिक को लेकर हाजिर हूं जिसका नाम है Vakya Shuddhi. जी हां दोस्तों, यहां पर आपको पता करना है कि कौन सा वाक्य शुद्ध और कौन सा अशुद्ध वाक्य है। धीरे धीरे दोस्तों हम लोगों ने 35 लेक्चर अब तक कवर कर चुके हैं और आज हम दोस्तों सैंतीसवें लेक्चर पर आ चुके हैं। 36 लेक्चर अब तक कवर हो चुका दोस्तों, सैंतीसवां लेक्चर आज का है जिसमें आज हम हिंदी के इस टॉपिक में चर्चा करने चल रहे हैं। आइए देखते हैं कि आपकी तैयारी इस वाले टॉपिक पर कितनी बेहतर हो पाई है। ठीक है, याद रखिएगा Study91 के इस प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे फाउंडेशन बैच लॉन्च किए गए, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, साइंस, इस तरह के बहुत सारे बैच आए हैं। क्या होता है ना कि बच्चों के सामने एक बड़ी समस्या होती है, सर जीरो लेवल से अपनी तैयारी कैसे करें। तो मैं कह रहा हूं कि एक बार मौका दीजिए Study91 को। अगर आप संतुष्ट हैं, आपको पढ़ने में मजा आता है, तो एक मौका Study91 को दीजिए और इसके साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। हमारी तो किताबें भी आ चुकी हैं मार्केट में और किताबों के साथ साथ आपकी क्लास और भी बेहतरीन हो जाएगी। ठीक है, ये हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों, जिस पर कॉल करके किसी भी तरह की जानकारी चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों प्रश्नों का सिलसिला और एक एक सवाल बहुत ध्यान से पढ़ के बताइएगा क्योंकि अशुद्ध और शुद्ध के बीच में बहुत थोड़ा सा फासला है। पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य, जी हां दोस्तों कौन सा वाक्य शुद्ध वाक्य, जो शुद्ध है दोस्तों उसके बारे में बताना है। लिख रहा है मैं सारी रात भर जागता रहा। जब सारी लिख दिया तो भर का जरूरत क्या दोस्तों, गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला लिख रहा है दोस्तों मैं पूरी रात भर जागता रहा, मैं पूरी रात जागता रहा ऐसे बोल सकता था, यह भर लिखने की जरूरत नहीं है। मैं सारी रात जागता रहा, सारी रात नहीं होती दोस्तों, पूरी रात होती है। मैं पूरी रात जागता रहा। याद रखेगा जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 4 होगा। इसी तरह से दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको पहचान करना है कहां पर सही और कहां पर गलत। समझ में आ रहा है ना? सारी रात नहीं होता है। जैसे आप पढ़ाई करें, मैं आप कहेंगे कि मैं सारी रात पढ़ता रहा या मैं पूरी रात पढ़ता रहा, सारी शब्द गलत है दोस्तों, पूरा होगा यहां पर, पूरी रात पढ़ता रहा, मैं पूरा दिन काम करता रहा, ये होगा, सारा दिन नहीं। ठीक है, अगला सवाल देखिए, लिखना नीचे लिखे गए वाक्यों में से कौन सा वाक्य सही है, जो सही है उसके बारे में बताना है। लिख रहा उसकी आयु 30 वर्ष है इस समय। ये तो दोस्तों पूरा सेंटेंस इनकम्प्लीट है। कह रहा इस समय उसकी अवस्था 30 वर्ष है, 30 वर्ष की अवस्था है इस समय उसकी, इस समय 30 वर्ष की अवस्था। याद रखेगा कभी भी आपने जैसे आपसे कोई पूछे कि आपकी आयु कितनी है, आयु नहीं होता, आयु हमेशा निर्जीव के लिए होता है। आयु शब्द का प्रयोग किसके लिए होता है? निर्जीव के लिए होता है, जिसमें जान होता है ना, याद रखेगा उसके लिए अवस्था शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। क्या किया जाता है दोस्तों? अवस्था। सजीव के लिए दोस्तों जो जिंदा है, जिसमें जीवन है, उसके लिए हमेशा अवस्था का इस्तेमाल करेंगे, जबकि आयु का इस्तेमाल निर्जीव के लिए किया जाता है। आप हमेशा कहिए मेरी अवस्था 30 वर्ष, आप मर थोड़े गए हो, ठीक, आप जिंदा हो। और जीवित वस्तु के लिए क्या होता है दोस्तों, याद रखेगा अवस्था शब्द का प्रयोग किया जाता है। मेरी बातें ध्यान रखिएगा, वरना परीक्षा में इस पॉइंट पर बहुत सारे बच्चे गलतियां करते हैं, आपसे गलती नहीं होनी चाहिए। यहां पर अवस्था दिया बिल्कुल ठीक है, ठीक है, आयु देता तो गलत हो जाता, अगर यही लिख देता इस समय उसकी आयु 30 वर्ष से, गलत हो जाता। क्यों? क्योंकि दोस्तों है लिखा है ना, ठीक है, ऐसे बोलता कि उस समय उसकी आयु 30 वर्ष थी, यानी जो समाप्त हो चुका है, बीत चुका समय वहां पर हो, हो सकता था, या ऐसा व्यक्ति जो इस दुनिया में अब नहीं, उसके लिए दोस्तों आयु का प्रयोग कर सकते हैं, अवस्था का प्रयोग मत करेगा। अवस्था का प्रयोग हमेशा सजीव के लिए होता है, इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर दो इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए। लिख रहा है कि निम्नलिखित में से व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है। ठीक है, वे अनेक विषय के ज्ञाता थे, वे अनेक विषय के ज्ञाता थे। इस समय चार बजे हैं, सब लोग अपनी राय दें। सब लोग नहीं होता दोस्तों, सभी लोग होता है, ये गलत हो जाएगा। आंसू से मेरा रुमाल भीग गया, ठीक है, ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, और इस समय चार बजे दोस्तों मुझे लगता है ज्यादा सही है। वे अनेक विषय के ज्ञाता थे, वे नहीं दोस्तों, वे का तात्पर्य कई सारे लोगों से, ठीक है, तो याद रखिएगा वह अनेक विषय के ज्ञाता थे, वे नहीं, वह अनेक विषय के ज्ञाता थे, ये होना चाहिए। वे लिख करके दोस्तों गलत कर दिया, जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो, इस समय चार बजे हैं, ये आपका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़िए, लिख रहा है कि निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। फिर से चुनाव करिए जो वाक्य शुद्ध है। क्या होगा, मैं गाने की मेहनत कर रहा हूं, मैं गाने की मेहनत नहीं होता है, गाने की कसरत भी नहीं होता है, कसरत शरीर की होती है। ठीक है, अभ्यास, गाने का अभ्यास कर रहा हूं, यह सही हो सकता है। मैं गाने की अभ्यास कर रहा हूं, मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूं, ठीक है, गाने का, गाने की नहीं दोस्तों, मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूं, ठीक है। का होगा कि की होगा, पहले ये बता दो, का होगा की नहीं होगा। मैं गाने की अभ्यास नहीं, गाने का अभ्यास कर रहा हूं, ठीक है। तो याद रखेगा यहां पर ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों सही जवाब होगा। लिख रहा है कौन सा वाक्य शुद्ध है, समझ में तो आ रहा है ना, मैं बहुत तेज तो नहीं चल रहा हूं ना, आराम से समझने का प्रयास करो, बहुत आसान सवाल है, आगे बढ़ोगे तब आपको कठिन सवाल मिलेंगे, ठीक है। लिख रहा है शुद्ध वाक्य बताइए, वाह कितना सुंदर दृश्य है, वाह वाह के बाद देखिए यहां पर देखिए ये वाला, अगर कहीं पर आश्चर्य बोधक शब्द अगर लिखा हुआ है, आपने पढ़ा है कहीं कहीं पर क्या है दोस्तों, आश्चर्य, आश्चर्य बोधक अगर शब्द लगा है तो वहां पर दोस्तों याद रखिएगा विस्मय बोधक चिन्ह भी होना चाहिए, या आश्चर्य का तात्पर्य क्या है दोस्तों, यहां विस्मय से है, विस्मय से, ठीक है, तो वहां पर विस्मयादि बोधक चिन्ह भी होना चाहिए। तो वाह के बाद ये जरूर लगाएंगे। यहां दोस्तों सेमी कॉलम दिया गलत है, यहां पर कॉलम दिया गलत, ये दो तो ऐसे ही गलत हो गए। अब बचा दो ऑप्शन की क्या किया जाए, वाह कितना सुंदर दृश्य है, वाह कितना सुंदर दृश्य है। बात आता है कि कितना की वजह से, यहां पर जो कितना लिखा है, बहुत सारे बच्चे सोचते होंगे कि कितना की वजह से क्या यहां क्वेश्चन मार्क लगाना उचित है या अनुचित है, इसी की लड़ाई है, ठीक है। तो याद रखेगा जब इस तरह का कोई विस्मयादिबोधक वाक्य होता है तो वहां पर कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया जाता। वाह कितना सुंदर दृश्य है, वो कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहा होता, ठीक है। देखिए कभी भी दोस्तों प्रश्नवाचक अगर हम चिन्ह की बात करें, अगर हम प्रश्नवाचक चिन्ह की बात करें तो ध्यान दीजिएगा प्रश्नवाचकता का भाव भी वहां होना चाहिए। यहां कोई प्रश्नवाचकता का भाव है नहीं, इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर एक गलत जवाब होगा और चार नंबर दोस्तों सही जवाब होगा। वरना जो नहीं पढ़े लिखे होंगे ना उनके दिमाग में ही आएगा कि सर कितना लिखा है, कितना की वजह से यहां पर क्या करें क्वेश्चन मार्क लगा देना चाहिए, और वो ऑप्शन नंबर एक ही सही करेंगे और ये जवाब गलत है।
यही तो मैं आपको सिखाने आया हूं, वरना चीजें तो बहुत किताब में भी दी गई, आप किताब से भी चीजें पढ़ सकते हो। फिर Study91 की जरूरत क्या है, नितिन सर की आवश्यकता क्या है, क्योंकि नितिन सर आपको वो देते हैं जहां पर आपको सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, जहां पे आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, वो आपको समझाने का प्रयास करो मैं, उसे याद रखेगा। ऑप्शन नंबर फोर होगा यहां पर, क्वेश्चन मार्क मत लगाइए। कोई पूछे क्यों नहीं लगाना तो आप बताइएगा ऐसे सवालों में प्रश्नवाचकता का भाव नहीं है, और जहां भाव नहीं है वहां पर हमें प्रश्नवाचक चिन्ह का इस्तेमाल भी नहीं करना है, ठीक है। चलिए आगे देखिए दोस्तों, लिख रहा है कौन सा वाक्य शुद्ध लिखा गया, आप बताइए शुद्ध कौन सा है दोस्तों, पढ़ लीजिए। क्या तुम दिल्ली जा रहे हो, अब क्या लगाया तो दोस्तों क्वेश्चन मार्क तो होना चाहिए। क्या तुम दिल्ली जा रहे हो, क्वेश्चन मार्क होना चाहिए। क्या तुम दिल्ली जा रहे हो, देखिए यहां कामा लगा के गलत कर दिया, यहां क्वेश्चन मार्क के बाद दोस्तों ये फुल इन्वर्टेड कामा कर दिया, गलत हो जाएगा। जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, क्या तुम दिल्ली जा रहे हो, सिंपल साधारण सा वाक्य दोस्तों, खाली प्रश्नवाचक चिन्ह आपको लगाने की जरूरत थी। इस तरह के सवाल भी आपसे परीक्षा में आते हैं, ये जानने के लिए कि आपको विराम चिन्हों का नॉलेज कितना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल देखिए, लिख रहा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य दोस्तों कौन सा, उसका पहचान करिए। लिख रहा है भक्तों की सेना जा रही है, भक्तों की सेना नहीं होती है, ठीक है, सेना तो आर्मी होता है और भक्त की सेना थोड़े होती है, ठीक है। लिख रहा है भक्तों की मंडली जा रही है, हाँ हम भक्त की मंडली बोल सकते हैं दोस्तों, भक्तों की टुकड़ी जा रही नहीं, भक्तों की भीड़ जा रही गलत हो जाएगा, भक्तों की मंडली जा रही है ये आपका सही है। देखिए किसके साथ किसका इस्तेमाल करते हैं, अगर आप देखेंगे सेना, मंडली, टुकड़ी, भीड़, ये एक दूसरे के समानार्थक शब्द हैं, पर्यायवाची हैं, ठीक है, पर्यायवाची हैं। अच्छा चलिए पर्यायवाची की बात आ गई तो हम कर लेते हैं दोस्तों। सेना का पर्यायवाची क्या होता है दोस्तों, तो सेना का बहुत इंपॉर्टेंट पर्यायवाची अनिक, क्या है दोस्तों, अनिक, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा अनिकिनी, सेना का एक पर्यायवाची क्या है दोस्तों, अनिकिनी भी होता है, अनिकिनी, ठीक है, अनिकिनी होता है, याद रखिएगा अनिकिनी। सेना का एक पर्यायवाची क्या होता है, अनिकिनी होता है। सेना का एक पर्यायवाची फौज होता है। सेना का एक पर्यायवाची दोस्तों लश्कर होता है। सेना का पर्यायवाची दोस्तों वाहिनी होता है, ठीक है, ये सब होता है दोस्तों। सेना का पर्यायवाची दोस्तों आ, कटक होता है, ठीक है, तो ये सब याद रखिएगा दोस्तों, ये सब सेना के पर्यायवाची। इसके अलावा टुकड़ी, भीड़, मंडली, ये सब भी कर सकते हैं। फिलहाल मंडली दोस्तों यहां आपका सही जवाब होगा, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को चिन्हित कीजिए। आइए चिन्हित करते हैं कौन सा वाक्य शुद्ध है। लिख रहा है उसके प्राण निकल गए, उसका प्राण निकल गया, उसका प्राण पखेरु उड़ गया, उसका प्राण उसका खत्म हो गया, तो गलत है, प्राण पखेरु नहीं, उसके प्राण निकल गए। दोस्तों ऐसा क्यों हो गया दोस्तों, याद रखिएगा जो प्राण है ना, ये क्या होता है दोस्तों, ये सदैव बहुवचन शब्द है। क्या दोस्तों, यह सदैव सदैव बहुवचन शब्द है, इसीलिए दोस्तों यहां पर थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है कि उसका नहीं, उसके प्राण निकल गए। यहां पर देखिए गए करेंगे लास्ट में, याद रखिएगा, क्यों, क्योंकि बहुवचन है, इसलिए दोस्तों आपको ऐसा करना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर एक दोस्तों इस इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है।
आगे बढ़िए, लिख रहा नीचे लिखे गए वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, फिर से आप पहचान करिए कौन सा शुद्ध है। लिख रहा इन 10 वर्षों में देश ने काफी प्रगति की। अच्छा, इन 10 वर्ष में देश ने काफी प्रगति की, इन 10 वर्ष में नहीं दोस्तों, 10 वर्ष में नहीं दोस्तों, यहां गलती हो गया, 10 वर्षों में, इधर 10 वर्षों में, इन 10 वर्षों में देश ने काफी प्रगति करना है, गलत है। जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर 1 है, इन 10 वर्षों में देश ने काफी प्रगति की, यह दोस्तों आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आप चीजों को समझिए, गलती कहां से दोस्तों, 10 जो लिखा है ना, 10 के बाद वर्षों लिखेंगे, 10 वर्ष नहीं, इन 10 वर्षों में देश ने काफी प्रगति की, यह होगा दोस्तों आपका सही जवाब, याद रखेगा। ठीक है, क्योंकि कई सारे वर्ष हैं इसलिए किया जा रहा है। निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है उसकी पहचान करना है। लिख रहा पृथ्वीराज चौहान ने यदि राजनीतिक चातुर्य का परिचय दिया होता तो आज भारत का इतिहास कुछ और ही होता। दोस्तों ऐसा क्यों कह रहा है, क्योंकि आपने सुना होगा तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध जो ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे के दौरान मोहम्मद गौरी से दोस्तों लड़ा गया था। ठीक है, उस लड़ाई में अगर मोहम्मद गौरी को तुरंत पृथ्वीराज चौहान ने मार दिया होता तो उसका सत्ता वहीं समाप्त हो जाता। दिल्ली सल्तनत पर जो गुलाम वंश का शासन चला, कुतुबुद्दीन ऐबक जो बैठ करके शासन किया, उसके बाद जो पांच वंश चले हैं क्रमशः, जिसमें आप पढ़ते हैं गुलाम वंश के बारे में, खिलजी वंश के बारे में, तुगलक वंश के बारे में, सैयद वंश के बारे में और लोधी वंश के बारे में, वो शायद ना होता, इसीलिए ऐसा कह रहा है। खैर इतिहास की बातें हम हिंदी में हैं, आइए हिंदी की बात करते हैं। एक लाइन तो ये हो गया। दूसरा लिखा गिलास ऊपर तक दूध से ठसा ठस भरा हुआ है। ठसा ठस शब्द गलत है दोस्तों, सीधा सीधा लिखता कि गिलास ऊपर तक दूध से भरा हुआ है या गिलास दूध से भरा हुआ है, ये ऊपर तक और ठसा ठस इससे कोई मतलब नहीं है, गिलास ऊपर तक ही भरता है, नीचे थोड़े भरता है। ठीक है, प्रबुद्ध विद्यार्थियों को शिक्षक का केवल संकेत मात्र ही पर्याप्त होता है। केवल केवल लिख दिया और मात्र भी लिख दिया तो दोनों का पर्याय एक ही हो गया ना। ठीक है, या तो केवल हटा देता, बोल देता कि प्रबुद्ध विद्यार्थियों को शिक्षक का संकेत मात्र ही पर्याप्त होता है, यह केवल लगाने की आवश्यकता यहां पे नहीं था, इस वजह से गलती यहां पर है। लिख रहा शिक्षक ने विद्यार्थियों को आतंकवाद के ऊपर, आतंकवाद के ऊपर नहीं दोस्तों, आतंकवाद पर, के ऊपर लगाने की जरूरत नहीं, सीधे यहां पर बोलना चाहिए पर, कि आतंकवाद पर निबंध लिखने का आदेश दिया। तो याद रखिएगा दोस्तों यहां पर ये गलतियां हैं, जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर एक है इस सवाल का बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक में कोई गलती नहीं दोस्तों, और यही आपका क्या है, सही उत्तर हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य दोस्तों कौन सा है उसकी पहचान करना है। लिख रहा है श्री कृष्ण के अनेकों नाम है, बिल्कुल सही है दोस्तों, अनेकों नाम है, अनेकों नाम नहीं दोस्तों, श्री कृष्ण के अनेक नाम है, अनेकों जो लिख दिया दोस्तों ये गलत कर दिया, अनेकों, ठीक है, अनेकों लिख के गलत कर दिया, श्री कृष्ण के अनेक नाम है, ये आपका दोस्तों सही जवाब होगा, क्योंकि अनेक स्वतः अपने आप में बहुवचन है। अनेक शब्द क्या है दोस्तों, तो अनेक क्या है, ये बहुवचन है, और बहुवचन को बहुवचन करने की जरूरत थोड़े पड़ती है। ठीक है, जब ये अपने आप में बहुवचन है तो अनेक का अनेकों करने की जरूरत क्या है, और इस तरह की गलतियां भी हो जाती है आपसे अचानक से, तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर फोर दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, लिख रहा है निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है, फिर से पहचान करिए, आइए देखते हैं। लिख रहा है देखो देखो, देखिए अब यहां विस्मय वाली बात कर दिया, देखो तो विस्मयादि बोधक चिन्ह की जरूरत है और चारों जगह दिया, बिल्कुल सही है। फूलों पर भौरे भिनभिना रहे हैं, अब देखिए भौरे भिनभिनाते हैं कि भौरे गुंजार करते हैं, ठीक है। फूलों के ऊपर बोलने की जरूरत नहीं दोस्तों, फूलों पर बोल सकते हो, ये के ऊपर वाले तो दोस्तों गलत हो जाएगा। फूलों पर भौरे भिनभिनाते नहीं, भौरे हमेशा क्या करते हैं दोस्तों, मक्खियां भिनभिनाती है। देखिए भिनभिनाने का काम किसका दोस्तों, भिनभिनाना कौन, भिनभिनाना ये किसका कार्य है दोस्तों, मक्खियां भिनभिनाती हैं, ध्यान दीजिएगा मक्खियां जो होती है दोस्तों वो भिनभिनाती हैं। यहां पर क्या होगा, भौरे जो होते हैं दोस्तों, भौरे मतलब भ्रमर, वो क्या करते हैं, वो गुंजार करते हैं। भौरे क्या करते हैं, गुंजार करते हैं। इसलिए दोस्तों आपका इस सवाल में क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो सही जवाब हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, जरा ध्यान दीजिएगा, यहां आपको बताना है कि कौन सा गलत है। अभी तक तो सही वाला जवाब दे रहे थे आप, अब आपको गलत ढूंढना है, मतलब यहां तीन ऑप्शन सही है, एक जगह कहीं पर गलती है, वही आपको पहचान करने की जरूरत है, ठीक है। आइए देखते हैं, लिख रहा हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए, हर एक खिलाड़ी पहुंच गए नहीं दोस्तों, पहुंच गए, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गया, जब हर एक लिख रहा है तो गया होना चाहिए, ठीक है, गए नहीं, ठीक है। आगे लिख रहा है सड़क पर बहुत भीड़ है, ये तो सही है। अध्ययन के लिए अच्छी अच्छी पुस्तकें आवश्यक, ये भी सही है। साहित्य और संस्कृति का गहरा संबंध, ये भी सही है। जो गलती नजर आ रहा है दोस्तों वो ऑप्शन नंबर एक में बड़ी गलती नजर आ रहा है। हालांकि यहां पर ऑप्शन नंबर तीन में दोस्तों एक योजक चिन्ह नहीं दे रहा है, क्योंकि जब कभी आप धीरे धीरे लिखते हैं, ठीक है, धीरे धीरे लिखते हैं तो इसके बीच में दोस्तों एक योजक चिन्ह की आवश्यकता होती है, या कहीं पर दोस्तों आप साथ साथ लिखते हैं तो आपको यहां पर क्या एक योजक चिन्ह रखना पड़ता है, वो योजक चिन्ह का अभाव है, यानी ऑप्शन नंबर तीन में भी गलती है, लेकिन इससे बड़ी गलती तो ऑप्शन नंबर एक में है, ठीक है। क्या कि हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए नहीं, पहुंच गया, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गया, तो याद रखें दोस्तों गए नहीं गया होना चाहिए, ठीक है। इसलिए दोस्तों यहां पर यह गलती हो गया आपसे, ठीक है। आगे बढ़िए, और यही आपका गलत जवाब है इस सवाल में। लिख रहा निम्न में से कौन सा सही है, जो सही है दोस्तों बताइए, वह टका सा उत्तर देता है, वह टका सा प्रश्न करता है। देखिए टका सा उत्तर नहीं दिया जाता, ना टका सा प्रश्न किया जाता, टका सा जवाब दिया जाता है, ठीक है, वह टका सा जवाब देता है। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों तीन यहां पर आपका सही जवाब हो जाएगा कि वह टका सा जवाब देता है, उत्तर प्रश्न से इसका कोई इसका कोई लेना देना नहीं है। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य दोस्तों कौन सा है बताइए। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा वो समझिए। लिख रहा उसकी शंका का निवारण हो गया। शंका का निवारण नहीं होता है, शंका का हमेशा क्या होता है दोस्तों, आपने पढ़ा होगा, तो शंका का हमेशा समाधान होता है। क्या होता है दोस्तों, शंका का क्या होता है, हमेशा समाधान होता है। निवारण से मतलब नहीं दोस्तों, समाधान से मतलब है, ठीक है। तो उसकी शंका समाप्त हो गई दोस्तों, ये भी नहीं होगा, ठीक है, ये भी गलत दिया, निवारण भी गलत दिया है। शंका का समाधान हो गया, ये आप कर सकते हैं सही है, उन्हें अब शंका नहीं रही, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों इस सवाल का क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, उसकी शंका का समाधान हो गया है। ये आपका सही उत्तर है इस पंद्रहवें सवाल के लिए। अच्छे से आप समझते चलिए, एक एक सवाल पर कॉन्सेप्ट क्लियर करते चलिए। देखिए पढ़ने की बहादुरी नहीं है, बहुत सारा वीडियो आज तक मैंने दिया है, पढ़ने की बहादुरी नहीं है, कॉन्सेप्ट सीखने की बहादुरी है। और याद रखिए जिन बच्चों को अच्छा लग रहा है वीडियो, मैं आपको विश्वास दिला दूं, एक बार आप हिंदी इंडिविजुअल का बैच देखिए दोस्तों, यहां पर डेढ़ सौ से ज्यादा लेक्चर दिए गए हैं, तीन हजार से ज्यादा सवालों पर आपकी प्रैक्टिस कराई गई, इससे ज्यादा आपको क्या चाहिए। तो हिंदी इंडिविजुअल का बैच ज्वाइन करिए और अपनी तैयारी को घर बैठे आगे बढ़ाइए, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है। सैंपल के तौर पर दोस्तों किताब दिखा दे रहा हूं आपको। दोस्तों हिंदी की किताब भी हमारी मार्केट में आ चुकी है, उसी भी लेकर के आप अध्ययन कर सकते हैं। बाकी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके संपर्क करिए, और भी कोई जानकारी चाहिए तो भी आपको जानकारी मिल जाएगी। आइए आगे देखते हैं। लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है। जो शुद्ध है दोस्तों उसके बारे में बताइए कि कौन सा शुद्ध है। लिख रहा है यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं, यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है, मजा नहीं आया। संपूर्ण देश भर में, देश में बोलिए, देश भर में निराशा, ये भी कोई गड़बड़ है। भाई ने भाई के साथ, भाई ने भाई के साथ की साथ सलाह की, भाई ने भाई के साथ सलाह की। अच्छा, कृपया प्रश्नोत्तर शीघ्र दें, कृपया प्रश्नोत्तर शीघ्र दें, मतलब प्रश्न का प्रश्न पत्रोत्तर है दोस्तों, प्रश्नोत्तर नहीं है। क्या लिखा है दोस्तों? पत्रोत्तर है। पत्रोत्तर का मतलब क्या होता है दोस्तों? यहां दो शब्द है, पत्र धन उत्तर। पत्र धन मतलब पत्र का उत्तर। कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, इसका मतलब पत्र का उत्तर शीघ्र दें, शीघ्र दें, ये होना चाहिए, ठीक है। तो आप कह सकते हैं बिल्कुल सही जवाब यही नजर आ रहा है, क्योंकि भाई ने भाई के साथ सलाह की, सलाह की नहीं दोस्तों, सलाह ली, ठीक है, सलाह लिया जाता है, सलाह किया नहीं जाता है। ये दोस्तों गलत हो गया। देश भर में भर शब्द गलत हो गया। और यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ है, जब बात व्यर्थ है तो लाभ की क्या जरूरत है दोस्तों, व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है, यह भी गलत सेंटेंस दिख रहा है। तो यहां पर दोस्तों एक ही सेंटेंस जो मुझे नजर आ रहा है वो ऑप्शन नंबर फोर है कि कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, मतलब पत्र का उत्तर शीघ्र दें। ये दोस्तों आपका ज्यादा सटीक आंसर है। कभी कभी हमें इस वाक्य शुद्धि में ऐसा नजर आता है कि हो सकता है दो जगह गलतियां हो, ऐसे में ज्यादा गलत कौन सा है उसका पहचान क्या करिए और उसके आधार पर अपने उत्तर का आप चयन कीजिए, हमेशा आपका उत्तर सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, आप बताइए कौन सा शुद्ध है। लिख रहा मैंने बाजार से सामान खरीदा, उसने बाजार नहीं जाना है, उस, उसे बाजार नहीं जाना दोस्तों, उसने गलत लिखा है, ठीक है। हम तो आपको बता दिए थे, हम हम तो आपको बता दिए थे, हम आपको बता दिए थे, तो लगाने की आवश्यकता नहीं थी, इसलिए गलत हो गया। मुझे अपने गुरु के ऊपर श्रद्धा है, गुरु के ऊपर नहीं दोस्तों, गुरु के ऊपर गलत लिख दिया, मुझे अपने गुरु पर श्रद्धा है, यह भी गलत हो गया। तो एक ही ऑप्शन जो सही है वो है मैंने बाजार से सामान खरीदा, यह बिल्कुल सही उत्तर है। बहुत आराम से आप पहचानिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक दोस्तों इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, एक बार फिर से पहचान करिए शुद्ध कौन सा है। लिख रहा है उसने मिष्टान्न खरीदा। मैंने आपको बताया भी था दोस्तों कि याद रखिए बहुत सारे लोग मिष्ठान कहते हैं, ठीक है। मिष्ठान दोस्तों गलत है, सही क्या होता है दोस्तों, सही होता है मिष्टान्न। क्या होता है दोस्तों, यहां डबल ना रहेगा और ये ट रहेगा, याद रखेगा मिष्टान्न दोस्तों सही होता है, मिष्ठान्न गलत होता है। तो उसने मिष्टान्न खरीदा, ये सही है। उसने भोजन बहुत गरिष्ठ था, ये गलत है दोस्तों, ठीक है। पंत जी को पृष्ठपूर्ति रूपांबरा कृति भेंट में दी गई, ठीक है, पृष्ठ पूर्ति होगा, गलत है। आप तो अंतर्ध्यान नहीं, अंतर्ध्यान हो गए, अंतर्धान होता है दोस्तों, ये भी आपका गलत जवाब है, ठीक है। अंतर्धान होता है, क्या होता है? अंतर्ध्यान नहीं होता है। मूल शब्द क्या होता है दोस्तों? अंतर्धान होता है, ये लिखा जाएगा अंतर्धान, ठीक है। तो याद रखिएगा ये सब क्या हो जाएगा, गलत ऑप्शन दिया जा रहा है दोस्तों, मतलब गलत उत्तर है, जो सही है वो ऑप्शन नंबर एक है और आपको मैंने बता भी दिया। आगे बढ़िए, लिख रहा निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है, फिर से पहचान करिए, ढेर सारा वाक्य प्रैक्टिस करिए आप, ऑटोमेटिक सब सही हो जाएगा। लिख रहा गौतम ऋषि की पत्नी का नाम अहिल्या है, अहिल्या गलत लिख रहा दोस्तों, सही क्या होता है दोस्तों? सही होता अहल्या, सही क्या होता? अहल्या, ये तो आपका गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर एक गलत हो गया। राजीव निरपराधी है, निरपराधी नहीं दोस्तों, निरपराध, सही शब्द क्या होता है? निरपराध शब्द जो है दोस्तों ये आपका सही शब्द होता है। निरपराधी शब्द क्या है? ये गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर दो गलत हो गया। अंगद रावण पर संवाद, संवाद दोस्तों गलत लिखा है, संवाद क्या करेंगे दोस्तों? संवाद, संवाद में क्या करेंगे? हलंत रहेगा, ठीक है, इसलिए दोस्तों यहां पर भी गलत है। प्रकाश डालिए, अग्नि प्रज्वलित हो रही है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, अग्नि प्रज्वलित हो रही बिल्कुल सही है, ठीक है। देखिए प्रज्वलित आप ऐसे ही लिखेंगे, लेकिन जब कभी उज्जवल लिखना हो ना तो डबल ज लिखा करिए, ठीक है। उज्जवल में डबल ज होता है लेकिन प्रज्वल में नहीं होता है, याद रखिएगा प्रज्वलित अलग होता है, उज्जवल शब्द अलग होता है, ध्यान दीजिएगा। इसीलिए परीक्षक आपको दिया है सवाल ताकि आप गलती करें, ठीक है। लिख रहा निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन करें, एक बार फिर से करा, यहां गन्ने का ताजा रस बिकता है, अच्छा यहां गन, यहां ताजे गन्ने का रस बिकता है, गन्ने का देखिए रस ताजा हो सकता है, गन्ना थोड़े ताजा होगा, ताजा गन्ना थोड़े होगा, ठीक है, ये गलत हो जाएगा, ताजा गन्ना नहीं होगा, ताजी गन्ना नहीं होगा दोस्तों, यहां गन्ने का ताजा रस बिकता है दोस्तों, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि रस जब निकाला जाता है वो ताजा हो सकता है, गन्ना तो भाई कई महीने पहले बोया गया था तो गन्ना ताजा नहीं होता, ये आप ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर एक सही जवाब हो जाएगा। लिख रहा शुद्ध वाक्य की पहचान करिए, आइए पहचान करिए शुद्ध कौन सा है, ठीक है। मेरी पांच बहनें और एक भाई है, ठीक है, मेरी पांच बहनें और एक भाई है, मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, मेरी एक भाई और मेरा एक भाई। पहले आप क्या करेंगे, बहुवचन जो होगा दोस्तों बाद में लिखेंगे, पहले एक वचन वाले को लिखते हैं, मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, ये होना चाहिए दोस्तों एकदम सटीक उत्तर। बाकी का सीक्वेंस गड़बड़ कर दिया, आगे पीछे लिख करके दोस्तों गड़बड़ किया है, इस वजह से उत्तर भी गलत हो गया, ठीक है। आगे देखिए शुद्ध वाक्य का चयन करें, ये क्या दे दिया भाई, शुद्ध वाक्य का चयन करिए, आइए करते हैं शुद्ध वाक्य का चयन। क्या लिखा दोस्तों, लिखा है अनेक निरपराध दंड के भागी में। बहुत बढ़िया सवाल, देखिए निरपराधी नहीं दिया, निरपराध दिया, और अनेकों भी नहीं दिया, अनेक दिया, बहुत सोच समझ के दे रहा, हो सकता उत्तर हो जाए। आगे लिख रहा है इसके एकमात्र दो कारण हैं। भाई जब एकमात्र है तो दो कारण कैसे हो गए, एकमात्र कारण हो सकता है, तो इस वजह से गलत हो गया। माता पिता का शुश्रूषा करनी चाहिए दोस्तों, ये भी गलत है, आज्ञा का पालन होता है, शुश्रूषा नहीं होता है, ये गलत हो जाएगा। तूफान आने का संदेह है दोस्तों, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तूफान आने का, तूफान का संदेह है, तूफान आने का कोई सामान थोड़े क्या आ रहा है, ठीक है, वो गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों एक इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है कि अनेक निरपराध दंड के भागी हुए। ये इस 22 नंबर के सवाल में क्या है, शुद्ध आंसर है, शुद्ध जवाब है आपका, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन नंबर एक चूज कर लीजिए। निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, फिर से बताइए कौन सा वाक्य शुद्ध है, प्रयास करते रहिए। राम ने पेट भर मिठाई खाई, राम ने पेट भर मिठाई खाई, राम ने पेट भर के मिठाई खाई, पेट भर के बोलने की जरूरत नहीं है। राम ने भरपेट मिठाई खाई, बहुत बढ़िया, पेट भर गलत हो सकता है दोस्तों, भरपेट सही हो जाएगा। उपरोक्त सभी शुद्ध हैं, ऐसा नहीं कर सकते। ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों ये बिल्कुल शुद्ध है, राम ने भरपेट मिठाई खाया। आपने पेट भर खाना खाया कि भरपेट खाना खाया, पहले ये बताइए। जिस दिन आप ये समझ जाओगे उस दिन आप जान जाएंगे कि क्या उत्तर होना चाहिए, ठीक है, क्या उत्तर होना चाहिए अपने आप जान जाएंगे। भरपेट होता है सही जवाब, पेट भर आपका सही जवाब नहीं होता है। आपने पेट भर खाना नहीं खाया, भर पेट खाना खाया, उसके लिए शब्द बनाया तो शब्द का इस्तेमाल करिए आप लोग, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। फिर से आइए बताइए कौन सा वाक्य शुद्ध है। देखिए करा उस, उसका शिमला जाना है, उसका शिमला जाना है दोस्तों, उसको शिमला जाना है, उसने शिमला जाना है, उससे शिमला जाना है, गलत। क्या होना चाहिए दोस्तों, उसे शिमला जाना है। आप चाहे उसे बोलते चाहे आप उसको बोलते, ठीक है, उसको शिमला जाना है, ठीक है, तो दोनों बोल सकते थे। तो याद रखेंगे यहां पर जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर है। आप बोलेंगे तो खुद ब खुद आपको लगेगा कि नहीं सर यही सही उत्तर है हमारा, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, फिर से पहचान करिए शुद्ध कौन सा है। कह रहा है मैं आपकी सौजन्यता पर मुग्ध हूं, ठीक है, मैं आपकी सौजन्यता पर मुग्ध हूं, मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध हूं, मैं आपकी सुजन्य, देखिए सुजन्य शब्द होता नहीं है, ठीक है। अब बात आता है, बच्चे सोच रहे होंगे सर ये बताइए सौजन्य शब्द सही है या सौजन्यता शब्द सही है, ठीक है, कौन सा सही है सर, किसे हम सही माने, ठीक है। बहुत बड़ा कंफ्यूजन यहां पर होता है कि किसे हम सही माने। तो याद रखेगा दोस्तों ऐसे में जब कभी आए तो याद रखेगा, जैसे आप आप देखिए ना, जब आपको कहीं बुलाया जाता तो सौजन्य कहा जाता कि आ, हमारा सौजन्य अच्छा है कि आप हमारे द्वार पधारे, सौजन्यता नहीं, ठीक है। सौजन्यता तो दोस्तों ये विशेषण हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये तो विशेषण हो जाएगा, हमें इस पर नहीं जाना दोस्तों, हमें सौजन्य पर रहना है। तो मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध हूं, आपकी सौजन्यता पर नहीं, ठीक है। तो याद रखेगा यहां पर दोस्तों ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब होगा, इसको ध्यान रखेंगे। लिख रहा शुद्ध वाक्य का चयन करिए, फिर से आइए शुद्ध वाक्य का चयन करिए। क्या लिखा दोस्तों, मैं काम, यह काम मैं आसानी के साथ कर सकता हूं, आसानी से कर सकता हूं बोल देते, आसानी के साथ ये कुछ सटीक नहीं लग रहा है। यह काम मैं आसानी सहित कर सकता हूं, यहां सहित भी सटीक नहीं है। यह काम मैं आसानी से कर सकता हूं बिल्कुल, और यह काम, यह काम मैं मैं नहीं मैं होना चाहिए, मैं आसानी पूर्वक कर सकता कर सकता हूं दोस्तों, यह भी गलत है। तो यहां पर दोस्तों बेस्ट आंसर जो है, क्योंकि कई सारी गलती मिल गई, मान लीजिए मैं की जगह मैंने मैं कर दिया, अब पूर्वक एक साथ होना चाहिए, सकत नहीं दोस्तों सकता होना चाहिए, इस वजह से दोस्तों गलतियां हो रही। तो ऑप्शन नंबर तीन चूज कर लीजिए, क्या दिक्कत है, हमारे पास तो तीसरा ऑप्शन है ये बेस्ट में।
ठीक है, अगर हमको सुधार के ही सही करना है तो वाक्य शुद्धि किस बात की, और शुद्ध वाक्य कैसे बनेगा अगर सारी शुद्धि आप खुद ब खुद कर देंगे। ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़िए, लिख रहा है शुद्ध वाक्य का चयन करें। फिर से कितना चयन करा दोगे भाई शुद्ध वाक्य का। मैंने तरह तरह के रेशम, देखिए यहां पर दे दिया ना, यहां पर ये जो बीच में देख रहे हैं दोस्तों, ठीक है, योजक चिन्ह इसका होना जरूरी है। जब एक तरह के शब्द इस्तेमाल किया जाए साथ साथ, बाग बाग, धीरे धीरे, ठीक है, तब वहां पे होता है दोस्तों इस तरह का योजक चिन्ह। ठीक है, मैंने तरह तरह के रेशम के कपड़े पसंद किए। अच्छा, तुम्हारी दृष्टि तुम्हारी पुस्तक पर होनी चाहिए। ठीक है, तुम्हारी दृष्टि नहीं, तुम, तुम्हारी दृष्टि तुम्हारी पुस्तक पर होनी चाहिए, नहीं तुम्हारी बोलने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी दृष्टि पुस्तक पर होनी चाहिए। इस ग्रंथ का निर्माण तुलसीदास जी ने किया। निर्माण नहीं दोस्तों, रचना होती है, निर्माण गलत है दोस्तों, यहां क्या होना चाहिए, रचना होना चाहिए। इस वजह से दोस्तों ये वाला भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, समाज की वर्तमान दशा चिंताजनक है। ठीक है, समाज की वर्तमान दशा चिंताजनक है। अब देखिए जो पहला ऑप्शन और चौथा ऑप्शन है, बहुत सारे बच्चों के मन में आ रहा होगा कि सर उत्तर तो इसी में से कोई सही है, लेकिन क्या सही आइए देखते हैं। ठीक है, लिख रहा मैंने तरह तरह के रेशम के कपड़े पसंद किए। ठीक है, मैंने तरह तरह के रेशम के कपड़े, देखिए रेशम का कपड़ा जब आ, आप अगर बोल रहे हैं तरह तरह के, तो यहां रेशम के मत बोलो ना, ये गलत हो जाएगा। मैंने तरह तरह के कपड़े पसंद किए, और अगर आप कह रहे हैं कि रेशम के कपड़े, तो आप सीधे कहिए कि मैंने रेशम के कपड़े पसंद किए। भाई तरह तरह तो अलग अलग वैरायटी हो जाएगा कि सूती है, पॉलिस्टर है, रेशम है, मलमल है, ठीक है, तो अलग अलग हो जाएगा। तो ये हो सकता है एक पल के लिए गलत हो जाए। जो सही जवाब नजर आएगा वो आएगा कि समाज की वर्तमान दशा क्या है, चिंताजनक है। ये बिल्कुल सटीक लाइन है। इस सवाल का जो सही उत्तर होगा बिल्कुल सही दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर ही होगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला लिख रहा है शुद्ध वाक्य का चयन करें। आइए फिर से कर लीजिए एक बार शुद्ध वाक्य का चयन। ठीक है, इस समय मोहन की आयु, मैंने आपको सिखाया था आयु की बात नहीं करना चाहिए आपको, आपको हमेशा अवस्था की बात करनी चाहिए, और इसी वजह से यह सवाल क्या हो गया, गलत है। ठीक है, वे चाहे भले ही ना आए पर तुम्हें आना होगा। न, इस तरह के न ना वाले सवाल दोस्तों गलत होते हैं। ठीक है, मध्यकालीन युग में काल दे दिया और युग दे दिया तो दोनों के मायने एक ही होते हैं, काल और युग के, इस वजह से भी गलत हो गया। तो एक ही उत्तर बचा, वो है कि साहब ने कहा है कि किसी को अंदर न जाने दिया जाए, तो याद रखिएगा सही हो जाएगा। ठीक है, वे भले, वो यहां पर चाहे भी गलत था, वे भले ही ना आए पर तुम्हें आना होगा, वे चाहे भले ही ना आए, ये गड़बड़ हो जाएगा। तो न और भले के साथ दोस्तों, सॉरी न और चाहे के साथ दोस्तों थोड़ा सा यहां पर चीजें नहीं बैठ रही, इस वजह से देखिए हम लोगों को क्या है ना, आदत हो गया है, इतना ज्यादा प्रैक्टिस कर लिए हैं कि आदत हो गया है कि कहां क्या होना चाहिए, कहां क्या गड़बड़ लिखा है। ठीक है, ऑटोमेटिक दिमाग उसी पे जाता है। पता राह चलते अगर हम लोग किसी के बैनर भी देखते हैं ना तो समझ में आता है, देखो इनके बैनर में गलत लिखा है, इनके बैनर में गलत लिखा है। ऐसा कब होता है? क्योंकि इतना ज्यादा हम लोगों ने रीड कर लिया है, समझ में आ गया है। तो कई बार आप लोगों को हैरानी होती होगी कि सर होता कैसा, आप तो देखते हैं और उत्तर बता देते हैं। देखिए प्रैक्टिस होता है, जिस दिन आप खूब प्रैक्टिस करने लगेंगे आपसे भी चीजें संभव हो पाएंगी।
आगे देखिए दोस्तों, लिख रहा है शुद्ध वाक्य छांटिए, शुद्ध वाक्य छांटना है। लिख रहा है उस वन में प्रातः काल के समय, देखिए काल और समय का एक ही अर्थ होता है, इसलिए ये तो सही उत्तर नहीं होगा। लिख रहा वन में सुबह के समय, सुबह के समय का दृश्य बहुत ही सुहावना होता है। वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुहाना होता है। सवेरे के समय, तो सुबह भी एक समय है और यहां सुबह समय दे दिया है, सवेरे समय दे दिया है, तो ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। जो सही उत्तर है वह क्या होगा, उस वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता था, यानी ये उत्तर आपका बिल्कुल सटीक है और सही भी है। आप समझिए ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, क्योंकि बाकी की जगह पर रिपीटेशन है भाई। काल का तात्पर्य क्या होता है, समय होता है। काल का अर्थ क्या होता है, समय होता है, और वही चीज तो दो दो बार लिख दिया है, इस वजह से मैं ऐसा कर रहा हूं, ठीक है। चलिए एक आखिरी सवाल आपके सामने दे रहा हूं, शुद्ध वाक्य बताइए कौन सा है। युद्ध लड़ा जा रहा है, युद्ध किया जा रहा है, या युद्ध हो रहा है, या युद्ध मनाया। देखिए युद्ध थोड़े मनाया जाता, त्योहार मनाया जाता है, ठीक है, ये तो गलत हो जाएगा दोस्तों। त्योहार दोस्तों मनाया जाता है, युद्ध नहीं मनाया जाता, ठीक है। अब देखिए युद्ध किया जा रहा है, युद्ध लड़ा जा रहा है और युद्ध हो रहा है, ठीक है, इसमें आपकी राय क्या है, ये मैं आपके लिए सवाल दे रहा हूं, ठीक है। ये सवाल आपको कमेंट में बताना है, आपको कमेंट में कमेंट में जवाब देना है, ठीक है। अगर आप हमसे हमारी राय पूछेंगे तो मैं अपनी राय भी बता रहा हूं, लेकिन मेरी राय सही है या गलत है यह भी आप लोगों के लिए एक सवाल होगा, ठीक है। मेरे हिसाब से, ठीक है, जो सही उत्तर है यह होना चाहिए युद्ध हो रहा है। क्या होना चाहिए दोस्तों, युद्ध हो रहा है। अब क्यों ऐसा कहा जा रहा है, क्यों मैंने युद्ध लड़ा जा रहा है ये नहीं चूज किया, ठीक है। बहुत सारे बच्चों के मन में जवाब आ रहा होगा कि मेरा मन भी कर रहा है कि आपको उत्तर बता दूं, फिर सोच रहा हूं कि कमेंट का इंतजार कर लूं, ठीक है। लेकिन याद रखेंगे, चलिए मैं बता ही देता हूं, नहीं तो अगले वीडियो में भूल जाऊंगा। ये जो लड़ने की बात आती है ना, लड़ने की बात आती है, लड़ने की बात आती है, लड़ने की बात हमेशा लड़ाई से आती है, ठीक है। तो लड़ाई लड़ी जाती है, लड़ाई क्या होती है दोस्तों, लड़ाई लड़ी जाती है, लड़ी जाती है, ये ध्यान देंगे, ठीक है। जैसे मक्खियां भिनभिनाती हैं, जबकि भौरे क्या करते, गुंजार करते, कुत्ते क्या करते, भौंकते हैं, भौंकते हैं। इस तरह से अलग अलग जानवर के लिए, अलग अलग जीव के लिए अलग अलग बातें हैं, अलग अलग टोन हिंदी विषय में है। उसी तरह से लड़ने की बात लड़ाई के साथ आएगी, लड़ने की बात युद्ध के साथ नहीं आएगी, इसीलिए मैंने ऑप्शन नंबर एक नहीं चूज किया। युद्ध किया जा रहा है, करते नहीं दोस्तों, कोई कसरत अभ्यास थोड़े है, युद्ध हो रहा है, ये आपका सटीक जवाब होना चाहिए। ये तो मेरा ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन दीजिए कमेंट करके, तो मैं जानूं कि आप क्या चाहते हैं, आपको क्या लगता है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों आज का सेशन समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा भी लगा होगा। और पल झपकते दोस्तों, पलक झपकते कब क्लास समाप्त हो जाती है नितिन सर की, कुछ पता भी नहीं चलता। देखिए नौ बजे दोस्तों आपका स्पेशल सेशन चल रहा है जीएस। बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे थे जिस तरह से सर हिंदी का आप सैंतीसवां लेक्चर पढ़ा रहे हैं, सर जीएस भी स्टार्ट कर देते तो बहुत अच्छा रहता। तो भैया जीएस की क्लास भी चल रही है, आप आइए देखिए, ठीक है। हिस्ट्री से मैंने शुरुआत किया, मजेदार लेक्चर है दोस्तों, एक बार आइए ज्वाइन करिए उस सीरीज को, मजा आ जाएगा। अगर ये सीरीज पढ़ के आपको खुशी मिल रही तो वो वो सीरीज पढ़ के तो आपकी तबीयत और भी धन्य हो जानी है, ठीक है, ये मान के चलिए, ठीक है।
दोस्तों ऐसे विषय जो यूट्यूब पर पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं जो हमारे वेबसाइट और एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं। आप चाहें तो इन्हें परचेज कर सकते हैं और इनके माध्यम से भी तैयारी कर सकते हैं। सैंपल के तौर पर दोस्तों मैं किताब आपको दिखा दे रहा हूं। ये किताब अगर आप Order करते हैं दोस्तों, कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो, इन जगह से दोस्तों आप Order कर सकते हैं, वरना आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से भी दोस्तों इन किताबों को खरीद सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन ही समाप्त होता है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much. दोस्तों प्लीज आप कमेंट जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिए। धन्यवाद।